कि लास्ट थर्टी मंथ में सिर्फ और सिर्फ आपको एक मंथ लॉस देखने को मिला है, बाकी सारे मंथ आपको प्रॉफिट में ही देखने को मिल रहे हैं। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग अपनी एक नई algo trading strategy सीखने जा रहे हैं जिसका नाम है रोलिंग स्ट्रैडल, और मैं इसको निफ्टी में यूज कर रहा हूं तो इसका नाम है निफ्टी रोलिंग स्ट्रैडल, और ये काफ़ी पॉपुलर strategy है जो कि एक काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जनरेट करती है। तो algo trading पर मैंने already ten to fifteen videos upload कर रखे हैं। तो बेसिकली क्या होगा कि अगर आप सारे वीडियोस को देखोगे जब भी आपको टाइम मिलता है तो आपका जो algo trading में जो बेस है ना वो काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा। और जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि कोई भी इंसान अगर किसी भी फील्ड में उसका बेस स्ट्रांग है ना तो वो उस फील्ड में साइन करेगा ही करेगा, उसको कोई रोक नहीं सकता है। तो इसलिए मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि बेस पर ध्यान दीजिए, अगर बेस स्ट्रांग है तो आप उस फील्ड में अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो आपको क्या करना है कि वो जो टेन टू फिफ्टीन वीडियोज है आप उनको देखिए और सीखने की कोशिश करिए, क्योंकि उससे क्या हुआ कि वहाँ पर मैंने बेसिक कोड सिखाया है और यहाँ पर जब मैं कोड करूँगा तो वो आपको बहुत ही आसान लगेगा। इसलिए मैं आपको वो बता रहा हूँ कि आप उनको देखेंगे तो आपको एक अच्छा खासा नॉलेज मिलेगा। देखो, एक प्रैक्टिकल बात बताता हूँ कि अगर आपको रिच बनना है ना तो आपको खुद ही एक्शन लेना पड़ेगा, आपके लिए आके कोई भी एक्शन नहीं लेने वाला है। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए सीखने की। अब आते हैं strategy पर। तो देखो, ये जो strategy है ये ऑप्शन सेलिंग की है। अब देखो, कई सारे लोग अब यहीं पर वीडियो को छोड़ देंगे, लेकिन मैं आपको एक बार ये कहना चाहूँगा कि एक बार इसको ज़रूर देखिए, क्योंकि यहाँ से आपका जो हो सकता है ऑप्शन सेलिंग की तरफ जो पर्सपेक्टिव है वो चेंज हो जाए। मुझे पता है कि इसमें जो कैपिटल लगता है वो ज़्यादा लगता है, बट एक बात आप ये भी ध्यान रखना कि इसमें आपको कंसिस्टेंट रिटर्न मिलता है। तो अभी जब मैं आपको कोड करके सिखाऊंगा तो आपको ये समझ में आएगा। दूसरी चीज़, इसमें जो टेंशन होता है वो काफ़ी कम होता है। जैसा कि आपने देखा होगा ऑप्शन बायर के केस में कि हर एक टेन और ट्वेंटी पॉइंट के मूव पर उनको काफ़ी ज़्यादा पैनिक होने लगता है। आप भी कई बार मतलब उस तरह से मतलब बिहेव करते होगे कि काफ़ी बड़ा मूव आ रहा है और यहाँ से हमें एग्जिट कर लेना चाहिए। तो ये option buying में होता है। ऑप्शन सेलिंग के केस में ट्वेंटी टू थर्टी पॉइंट के मूवमेंट पर आपके एमटीएम में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। अब आते हैं strategy पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस strategy ने लगातार प्रॉफिट जनरेट किया है। मैक्सिमम ड्रॉडाउन जो है इस strategy का वो सिर्फ और सिर्फ तीन परसेंट है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है। और यही अगर आप option buying में अगर strategy को बैक टेस्ट करेंगे तो आपको वहाँ पर ड्रॉडाउन देखने को मिलेंगे सिक्सटी टू एट्टी परसेंट। इसलिए जो option buying वाली strategy होती है वो काफ़ी ज़्यादा उसमें ड्रॉडाउन आपको देखने को मिलता है। एंड उसमें मतलब एक जो नॉर्मल इंसान है ना वो उसको रन नहीं करता है, क्योंकि उसे पता है कि ऑप्शन सेलिंग में जो ड्रॉडाउन है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। और हम लोग इस strategy के बारे में जानते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें जो कैपिटल रिक्वायरमेंट है वो अराउंड 1.5 लाख के आसपास है। Total trading days 614, winning days 409, losing days 201। जो एक्यूरेसी है आपकी वो है 66% की।
आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैक्सिमम विनिंग स्ट्रिक है वो है 17 डेज, मतलब आप लगातार 17 डेज तक प्रॉफिटेबल रह सकते थे। अभी तक ऐसा हुआ है, आगे क्या होगा नहीं होगा कोई नहीं बता सकता। मैक्सिमम लूजिंग स्ट्रिक 6 डेज, मतलब लगातार 6 दिन आपको लॉस देखने को मिला होगा। तो आइए इसको देख लेते हैं पहले लॉस वाला और मैक्सिमम 6 डेज। तो हमें देखना होगा कि 6 डेज हमें कहाँ लॉस देखने को मिला है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6, और आपको लॉसेज कितने देखने को मिल रहे हैं 0.48%। अगर 0.5 मानते हैं तो 1.5 लाख का 1% कितना होता है 1500। तो अगर 0.5 अगर लॉस कर रहे हैं दैट इज़ 750 रुपीज़, और आपके जो ब्रोकरेज चार्जेज होंगे या जो एक्सटर्नल चार्जेज हैं वो आपको लगेंगे। बट आप यहाँ पर देख सकते हैं जो लॉसेज हैं वो काफ़ी कम है। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि जो ऑप्शन सेलिंग में कंसिस्टेंसी है ना वो काफ़ी ज़्यादा आपको मिलेगी और लॉसेज काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। और डाटा को हम लोग और ज़्यादा एनालिसिस करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका जो एवरेज मंथली प्रॉफिट है वो अराउंड 8900 के आसपास आ रहा है। तो आप इसको 7500 लेके चलो, क्योंकि थोड़ा सा स्लिपेज है आएगा, थोड़ा सा आपको टैक्सेस पे करने पड़ेंगे। जो टोटल रिटर्न्स है वो है 2,61,000 के आसपास, मंथली रिटर्न्स है 6% के आसपास, टोटल आरओआई है 175% के आसपास। और आप यहाँ पर देख सकते हो जो मैक्सिमम ड्रॉडाउन है वो है 3% के आसपास, जो कि काफ़ी ज़्यादा कम है। मैंने कई सारी Option Buying की स्ट्रेटजी बैक टेस्ट की है और वहाँ पर जो मिनिमम ड्रॉडाउन मुझे जो देखने को मिला है वो मिनिमम 20% के आसपास मिलता है। तो आप समझ सकते हो कि ऑप्शन सेलिंग में ड्रॉडाउन काफ़ी ज़्यादा कम है और यहाँ पर आपको कोई बहुत बड़ा प्रेशर नहीं आएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया 20 टू 30 पॉइंट में आपको कोई भी फ्लक्चुएशन देखने को नहीं मिलेगा आपके एमटीएम में। अब आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि मंडे को आपको 17% का रिटर्न मिला है, ट्यूसडे को 21% का, वेडनेसडे को 26% का, थर्सडे को 83% का एंड फ्राइडे को 27% का। थोड़ा सा मैं एक चीज़ भूल चुका हूँ, मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जो बैक टेस्टेड रिपोर्ट है ये थर्टीएथ मार्च 2021 से सितंबर 25 2023 तक का ऑलमोस्ट 30 मंथ का आपको यहाँ पर बैक टेस्टेड रिपोर्ट देखने को मिल रहा है और उसी के बेसिस पर यहाँ पर रिटर्न्स कैलकुलेट हुए हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, मंडे को 17% का रिटर्न है, ट्यूसडे को 21% का, वेडनेसडे को 26% का, थर्सडे को 83% का, फ्राइडे को 26% का। एंड इसके पहले भी मैंने आपको तीन प्रॉफिटेबल Algo Trading Strategy के बारे में बताया है। तो आपको क्या करना है कि इन चारों को देखना है, मतलब यहाँ पर आपको देखिए अपना दिमाग लगाना है, चारों स्ट्रेटजी को देखिए, फाइंड आउट करिए कि कौन सी स्ट्रेटजी कौन से दिन सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल है एंड फिर आप वहाँ से अपना स्ट्रेटजी बिल्ड करिए, क्योंकि वही आपको पैसा बना के देगा। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला, आपके लिए कोई भी मेहनत नहीं करने वाला है। अगर आपको अमीर बनना है तो आपको ही मेहनत करना होगा। ये प्रैक्टिकल बात बोल रहा हूँ, तो हो सकता है कुछ लोगों को बुरा लगे, बट यही सच्चाई है।
अब मंथली वाइज रिटर्न देख लेते हैं। तो ये रहा आपका मंथली वाइज रिटर्न। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट थर्टी मंथ में सिर्फ और सिर्फ हमें एक मंथ में लॉस देखने को मिला है। और ये लॉस कितने का है, 0.43%। आप इसको 0.5 मान लीजिए तो कितना हो गया ये seven fifty rupees only. Monthly wise आप 29 मंथ प्रॉफिटेबल थे इन 30 मंथ्स। तो आप देख सकते हैं कि इस स्ट्रेटजी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है। तो एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ कि लास्ट 30 मंथ में सिर्फ और सिर्फ आपको एक मंथ लॉस देखने को मिला है, बाकी सारे मंथ आपको प्रॉफिट में ही देखने को मिल रहे हैं। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि जो ऑप्शन सेलिंग है ना वो आपको कंसिस्टेंट रिटर्न देता है। अब आइए देखते हैं इसकी कोडिंग। तो कोडिंग हम लोग कहाँ पर करते हैं, Tradetron में। तो ये रहा Tradetron का प्लेटफॉर्म। जब मैं इसको कल बैक टेस्ट कर रहा था तो मैंने इसके बारे में कोड भी कर लिया था। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास दो ऑप्शन है। पहला, मैं आपको ये सारे कोड समझाऊं और फिर आप कहोगे कि सर ये क्या बेनिफिट हुआ, एटलीस्ट हमारे सामने कोडिंग तो करो जिससे हम लोग सीखेंगे। तो वही मैं करने जा रहा हूँ। मैं चीज़ों को प्रैक्टिकल रखता हूँ, जैसे कि आप मेरा लाइव ट्रेडिंग भी देखते होंगे तो मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा स्टॉक में क्या एक पैटर्न देखने को मिल रहा है और किस प्रकार का रिटर्न देखने को मिलता है। जैसा कि आज मैंने आपको बताया था लाइव मार्केट में कि एल टी I am पर फोकस करिए, और ये रहा एल टी I am. और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको अराउंड, तो मैंने इस स्टॉक के बारे में आपको अराउंड वन पी एम में बताया था और मैंने वहाँ पर पूरा डिस्कस किया था कि मैं इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो अगर आप लाइव ट्रेडिंग ज्वाइन नहीं करते तो एक बार ज्वाइन करिएगा, वहाँ पर आपको काफ़ी कुछ मैं बता सकता हूँ। तो जब भी आपको टाइम मिले एक बार ज़रूर ज्वाइन करिएगा। तो मैंने आपको अराउंड वन पी एम के आसपास दिया था और इस स्टॉक ने अराउंड यहाँ से फिफ्टी पॉइंट का मूव दिया था, जो कि होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो इस तरह से आप पैसे बना सकते हैं। अब हम लोग आते हैं अपने कोड पर और मैं आपके सामने यहाँ पर कोड करने जा रहा हूँ। ध्यान से देखिएगा क्योंकि हो सकता है ये स्ट्रेटजी आपको प्रॉफिटेबल बना दे। तो सेम ही कोड है, मतलब जो भी मैंने यहाँ पर लिखा है वही कोड मैं आपको यहाँ पर फिर से लिखने जा रहा हूँ, जिससे क्या हुआ कि जो लोग सीखने वाले हैं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत कुछ सीखना चाहते हैं और मार्केट से पैसा कमाना चाहते हैं, तो मेरा वीडियोज उन्हीं के लिए है। तो आइए इसको कोड करते हैं। ऐड टाइम, मतलब हम लोग कौन से टाइम में इंटर करेंगे, greater than equal to number 920। That means कि हम लोग एंट्री 920 में लेने जा रहे हैं और हम लोग यहाँ पर क्या करने जा रहे हैं, कॉल और पुट ऑप्शन को सेल करने जा रहे हैं। Sell NFO call option Nifty, क्योंकि निफ्टी जो है वो कम मूवमेंट देता है as compare to the bank Nifty, क्योंकि बैंक निफ्टी काफ़ी वाइल्ड मूव देता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग निफ्टी में ऑप्शन सेलिंग करते हैं। अगर आपको बाइंग करना है देन बैंक निफ्टी में आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है इन केस ऑफ बाइंग।
बट ऐसा भी हो सकता है कि आप निफ्टी में भी अच्छा रिटर्न जनरेट कर पाए, क्योंकि ये आपके एक्सपीरियंस पर भी डिपेंड कर सकता है। M I S that is intraday, current week, lots में वन, और मुझे जो यहाँ पर एट द मनी सेलेक्ट करना है वो स्पॉट के बेसिस पर सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैंने एफ एक्स सेलेक्ट कर लिया एंड यहाँ पर मैं राउंड एल टी पी बेस 50, क्योंकि, क्योंकि निफ्टी में दो स्ट्राइक प्राइस के बीच में जो डिफरेंस है वो है 50 पॉइंट का, और अगर यही मैं बैंक निफ्टी में कोड कर रहा होता तो यहाँ पर 100 लिखता। एन एफ ओ निफ्टी। अगर यहाँ पर मैंने मंथली सेलेक्ट कर लिया तो ये फ्यूचर के बेसिस पर सेलेक्ट करेगा, और अगर मैंने इसको खाली छोड़ दिया तो ये स्पॉट प्राइस के बेसिस पर सेलेक्ट करेगा, और मुझे स्पॉट प्राइस के बेसिस पर ही चाहिए। और इस प्रकार से हमने कॉल को सेल कर दिया। अब हम लोग यहाँ पर पुट को सेल करने जा रहे हैं। Put Nifty current week lots one, और यहाँ पर जो कोड है वो बिल्कुल सेम है क्योंकि मैंने उसी को अपडेट किया है। सबमिट। थोड़ा सा हो सकता है कि एडवांस लगे, तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी टेन टू फिफ्टीन वीडियोज बना रखे हैं, तो एक बार ज़रूर कोशिश करिएगा सीखने की। क्लोज। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पहले मैंने कॉल को सेल किया है एंड फिर पुट को सेल किया है। अब बात करते हैं एडजस्टमेंट की, क्योंकि कई सारे ऐसे रिक्वेस्ट भी आ रहे थे कि सर आप ऑप्शन सेलिंग का बता रहे हो लेकिन आप एडजस्टमेंट का नहीं बता रहे हो। तो पहले यहाँ पर कंसेप्ट समझो आप। तो मान लीजिए मार्केट जो है वो ट्वेंटी थाउजेंड पर है, और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ट्वेंटी थाउजेंड का सी सेल करता हूँ और ट्वेंटी थाउजेंड का पी सेल करता हूँ। अब मुझे एडजस्ट करना है कि अगर ये प्लस फिफ्टी पॉइंट जाए तो ये जो पूरा मेरा स्ट्रैडल है वो शिफ्ट होके फिफ्टी पॉइंट ऊपर चला जाए। अगर मार्केट नीचे जाए, दैट मीन्स कि माइनस फिफ्टी पॉइंट जाए, तो ये जो पूरा स्ट्रैडल है यहाँ पर शिफ्ट हो जाए। So this is called rolling straddle. मतलब प्राइस मतलब जिस तरह से मूव कर रहा है उसी तरह से हम लोग अपने स्ट्रैडल को भी शिफ्ट कर रहे हैं। तो हम लोग भी उसी चीज़ को यहाँ पर कोड करने जा रहे हैं। एल टी पी, और किसके बेसिस पर हम लोग शिफ्ट करने जा रहे हैं, स्पॉट प्राइस के बेसिस पर। मतलब अगर प्लस फिफ्टी पॉइंट जाता है तो हम लोग ऊपर शिफ्ट करेंगे, माइनस फिफ्टी पॉइंट जाता है तो हम लोग नीचे शिफ्ट करेंगे। बट वो फिफ्टी पॉइंट किसका, ऑप्शन का कि या स्पॉट का? स्पॉट का। और यहाँ पर एन एफ ओ निफ्टी, अगर यहाँ पर मैंने करंट मंथ सेलेक्ट कर लिया तो वो फ्यूचर का हो जाएगा, लेकिन हम लोग ये पूरा जो गेम खेल रहे हैं वो स्पॉट प्राइस के बेसिस पर खेल रहे हैं। ये हमने कर लिया। जैसे ही ये ग्रेटर देन हो जाएगा, मतलब ये अप साइड में जाएगा 50 पॉइंट, तो हम लोग अपने स्ट्रैडल को शिफ्ट करेंगे। और ऊपर में हमने क्या सेल किया है, call option, traded instrument, एंट्री प्राइस यहाँ पर हम लोग स्ट्राइक को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हमें यहाँ प्राइस से मतलब नहीं है। तो मार्केट जो था वो ट्वेंटी थाउजेंड पर था, हमने क्या किया, ट्वेंटी थाउजेंड का पुट ऑप्शन को सेल किया एंड ट्वेंटी थाउजेंड का कॉल ऑप्शन को सेल किया। आप ये बताओ कि ये जो ट्वेंटी थाउजेंड कॉल और पुट को हमने सेल किया, किसके बेसिस पर सेल किया? ये जो स्पॉट प्राइस चल रहा था उसके बेसिस पर। अगर नाइनटीन थाउजेंड होता तो नाइनटीन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन सेल करते और नाइनटीन थाउजेंड का पुट ऑप्शन सेल करते। बट हम लोग किसके बेसिस पर सेल कर रहे हैं? ये जो स्पॉट है। अब मान लो इसमें फिफ्टी पॉइंट का मूव आ गया तो ये हो गया ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी। तो हमें क्या करना है, अपने स्ट्रैडल को ऊपर शिफ्ट करना है। तो किसके बेसिस पर शिफ्ट कर रहे हैं? ये जो स्पॉट में मूवमेंट आया है उसके बेसिस पर। तो इसलिए हम लोग यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस को टारगेट कर रहे हैं। तो I hope कि आपको ये समझ में आ रहा होगा। एक बार पेन और पेपर पर लिख के कोशिश करिएगा समझने की, क्योंकि मैंने इनिशियल स्टेज में वही किया था, तो थोड़ा सा आपको समझना होगा। अगर आपका दिमाग बहुत तेज है तो ऑलरेडी आप समझ गए होंगे, अगर नहीं है तो थोड़ा सा लिखने की कोशिश करिए। मैं भी उसी कैटेगरी में आता हूँ भाई, ऐसा नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हूँ। मैंने भी पेन और पेपर पे उसको मैथमेटिकल लिखा था, देन मैंने उसको समझा था। यहाँ पर अंडरलाइन जो है निफ्टी, क्योंकि हम लोग सारा काम निफ्टी में ही कर रहे हैं। सेट नंबर ये टू है क्योंकि सेट नंबर वन में हमने ऑलरेडी कोड कर रखा है। कंडीशन नंबर वन, क्योंकि एक सेट में एक ही कंडीशन होती है, लेग नंबर वन, ये है कॉल ऑप्शन। और कॉल ऑप्शन में जैसे ही प्लस फिफ्टी पॉइंट नंबर फिफ्टी, तो जैसा कि आपने देखा जैसे ही मार्केट जो है फिफ्टी पॉइंट के ऊपर चला जाएगा तो हम लोग अपने स्ट्रैडल को शिफ्ट कर देंगे। एक और कंडीशन है, हो सकता है मार्केट ऊपर ना जाए, मार्केट नीचे चला जाए, तो वैसे कंडीशन में हम लोग यहाँ पर एंड नहीं और, मतलब हो सकता है मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए, एक साथ दोनों नहीं हो सकता। और में क्या होता है कि दोनों कंडीशन वैलिड होने चाहिए, और में मतलब या तो ऊपर या तो नीचे। आई होप कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। और यहाँ पर सिंपली हम लोग कॉपी पेस्ट का हेल्प लेंगे। ये जो प्लस साइन है इस पर कॉपी करेंगे एंड यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। और इस बार लेस देन, मार्केट हो सकता है नीचे चला जाए, लेस देन यहाँ पर भी पेस्ट, और यहाँ पर लेग नंबर टू, क्योंकि इस बार हम लोग पुट को सेलेक्ट कर रहे हैं, और यहाँ पर प्लस नहीं, इस पर माइनस नंबर फिफ्टी। तो आई होप कि आपको ये दोनों स्टेप समझ में आ गया होगा। पहला बार क्या कर रहे हैं हम लोग कि अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो हम अपने स्ट्रैडल को शिफ्ट कर रहे हैं, अगर मार्केट नीचे जाएगा तो भी हम लोग अपने स्ट्रैडल को शिफ्ट कर रहे हैं। और ये कितने पॉइंट के बेसिस पर शिफ्ट कर रहे हैं, हर एक 50 पॉइंट के मूव पर। दैट मीन्स कि 50 पॉइंट का अगर चेंज आएगा तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ये ऑटोमेटिकली अपने आप को एडजस्ट कर लेगा। और अभी हमने बैक टेस्टेड रिपोर्ट में देखा है कि लास्ट थर्टी मंथ में ट्वेंटी नाइन मंथ ये प्रॉफिटेबल है। अब हम लोग बात करते हैं एग्जिट रूल की। सबमिट कर दिया, स्ट्रैटेजी हमारी सक्सेसफुल हो गई है। अब देखिए एग्जिट रूल में क्या है।
तो अगर टाइम 15:10 दैट इज़ 3:10 पीएम से अगर ज़्यादा हो जाएगा तो एग्जिट हो जाएगा, या लॉस अगर 6000 से ज़्यादा हो जाएगा तो एग्जिट हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने और को सेलेक्ट कर रखा है, एंड को नहीं। तो ये छोटी-छोटी बातें आपको पता होनी चाहिए। और इसी तरह से हमने इस स्ट्रेटजी को कंप्लीटली कोड कर लिया और इसका मैंने आपको बैक टेस्टेड रिपोर्ट ऑलरेडी दिखा रखा है। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.